जैहिन गाइस अब स्टार्ट और नेक्ट वीडियो लेक्चर अपनी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं चलते हैं शुरू करते हैं मैं धर्मेन कुमार दुबे अपने यूटूब चैनल पर आपका स्वागत करते हैं जैसे सबको पता है कि जो इकजाम है उसका डेट यड़ी आपके पास आ गया है पता है सबको पता हो गया है कि एकजाम का डेट क्या है जैसे एक्जाम है आपका 25 है 26 है और 27 जोन है अगर ये देखा जाए तो हम लोगों के पास जो है वो नियर बाउट ये 60 डेज मतलब दो महीने से भी कम का दिन बचा है तो हम लोग एक प्लान बना है कि 15 डेज में एक ऐसा मास्टर प्लान क्या हो कि जिनका नेट नहीं निकल पा रहा है या जिनका जेयर अप नहीं निकल पा रहा है तो उनकी तैयारी कैसी हो उसके लिए हम जो है एक टेस्ट सिरीज शुरू करने जा रहा है जोईन माक टेस्ट सिरीज और इसकी जो हम स्टार्टिंग करने जा रहा है ये बिल्कुल फ्री है आप हमारा ये जो वाट्सअप नंबर है जो लिखा एक क्यानवे, चालीस, दोसो बीस, तिरसो चातिस पे आप इस पे जुड़िए हम जो है 11 मई से एक माउक टेस्ट शुरू करने जा रहा है ताकि 50 दिन में एक हम पूरा पूर्फूरूप आइडिया बनाएंगे कि कैसे अपकी सफलता की संभावना जो है वो मैक्सिमम हो जाए तो इस नंबर पे सिर्फ अपना आप नाम लिख है और हमें वाट्सअप पे अपना नाम भेज़ दा है हम जो है ये ग्रूप बनाने जा रहा है मैं CSIR, NetJRAF 2014, Zune की तैयारी के लिए हम लोग एक वाट्सप पे ग्रूप बना रहे हैं इसमें हम अच्छे कोस्टन्स का सेलेक्सन्स करेंगे जो जितने फ्रेमवर कोस्टन्स हैं उसकी बात होंगी ये सब बात होंगी ये सब के लिए जो है फ्री है उसमें कहीं कोई करेंगे ये जो हमारा फिप्टीन डेज का जो एक मास्टर प्लान किया थोड़ा इसके बारे में हम लोग समझते हैं कि कैसे हम लोग जो है इस वरसी यसायार 24 जून के एक्जाम को क्रेक करें देखिए बेसिकली हम मैंत्मियां बात करना है अगर हमने पूरी आइडिया बना से हैं तो 30 से 35 है बाकी ओडी पीडी से लेकर ये 60 से 70 है 10 से 15 है और भी सब बैरियेशन है नेक्स स्लाइड जो है बिल्कुल आपको क्लियर कर देगी जो हमारा फिप्टीन डेज का जो माक्ष्टर प्लान हो कैसा होना चाहिए अगर हम रियल इनाल्सिस की बात करना तो मैक्स जो हमारा नंबर है यह रियल इनाल्सिस कंप्लेक्स अनाल्सिस और लीनियर एलजवरा अगर हम इसको अगर द्यान से पढ़ना तो मैक्सिमुम वह में सोब ला सकते हैं और वह भी कैसे पढ़ना है उसके आगे नेक्स्ट जो हमारा स्लाइड है बिल्कुल क्लियर कर देगा अगर इस आइडिया के अगर आप तैयारी अपनी कर रहे हैं तो डिफिनिटली वाकी सफलता की संभावना जो है न वह सबसे मैक्सिमम हो जाएगी जयारी आपके लिए कि 100 प्लस चाहिए और नेट क हम बात करना है इसी के काइटिंग और बागी जो चीज़ें हैं आप देख सकते हैं ठीक है चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड हमारी क्या है यह देखें इफ वी स्टडी इन प्रापर वे आफ इजी पार्ट आफ रियल एनाल्सिस कंप्लेक्स माडर्न एलजब्रा लीनियर एलज अगर हम इसके इजी पार्ट पके अगर फोकस करते हैं जो जनरली आते हैं लिकलेक्स वह इसके इजी पार्ट प्रजब्र एल्जबरा के easy part focus करें linear algebra od है pd है तो हम लोग 110 नंबर easily ला सकते हैं तो आपकी जो तैयादी का एक तरीका होना चाहिए न वो इसी पर आप main focus करें real analysis complex और algebra अगर आप ध्यान से पढ़ लेते हैं तो 110 आपको number यही ला सकता है लेकिन थोड़ा इसको आप deeply पढ़ना पड़ेगा क्योंकि real analysis बढ़ा वास syllabus है नहीं चोटा मोटा syllabus है नहीं complex और algebra और जितना मिला के होगा modern algebra और complex उतना पूरा एक real ही पाट पड़ता है इसलिए इसका maximum वेटेज है 55 से लेके 65 नमबर आता है उसके बाद linear algebra का वेटेज यहां जाते हैं कहां भी जाता है अगर real और linear पर किसी ने command अगर कर लिया तो उसका जयार्यव पक्का लेकिन real पर command करना इतना आसान नहीं है इसलिए आप complex और modern algebra और ODPD को भी पढ़ाएं ताकि आपका JRF यह clear हो सके तो यह जो master plan है आपका IC के काइटिंग अपनी तयारी करिए पर आला mark test जो है शुरू करने ही जा रहा है आप लोगों का 11 से 7 बज़े होगा तो उसके लिए आप again 940-220-336 है मेरा वार्ट्सप नंबर है इस पर सिर्फ अपना नाम बेंज दीजिए हम आपको एक जोईन कर लेंगे गरूप बना रहा है और उस गरूप पर ही हम लोग marvelous questions का सेलेक्शन करेंगे ऐसे questions का सेलेक्शन करेंगे जो 2024 जो मारा जून का एक्जाम होने जा रहा है हम प्रयाज करेंगे कि उसी तरीके से question बने तो next video lectures में और सब बात होंगी हम अपना lecture यहीं फिनिस करते हैं तो थैंक्यू गाइस जाएं और एक बात आप अँए का और बीटियो लेक्शर्थ को आप जादे से जादे आप शेयर करें जादे जादे लोहों को बीचमे फेलहें क्योंकि हम जो मार्क टेस्ट लेने जा रहा तो फ्री लेने जारहें इसलिए हम आप से उमीद करते हैं कि हमारे आप चैनल को सब्सक्राइब करना और ज जादे जादे सेयर करें और लोगों की बीच इसीज को लाएं तो अगें थैंक यू गाइस जाएंड